हेलो दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त डबल थ्री ध्रुव और एक नए video में आप सबका स्वागत है। अगले video में हमने देखा था इसी घर में आपको हमने ब्लू वाइट सीमेंट पेंट करके दिखाया था, लेकिन आज इस video में हम इसी घर में आपको Airless spray painting करके दिखाने वाले हैं और घर का प्लॉट साइज भी जानेंगे और स्क्वायर फुट के बारे में भी जानेंगे और पानी कितना मिलाना है वो भी जानेंगे। तो video को एंड तक देखिएगा ताकि आपकी समझ में आए और आप लोग कर सकते हैं। दोस्तों आज और एक नए distemper लेके आ गए हैं, क्योंकि मार्केट में नया नया मिलता है तो नया नया काम करेंगे और आपको भी जानकारी देते रहेंगे। चलो अब मिक्सिंग का काम स्टार्ट करते हैं। आज हम देखिए दोस्तों कौन सा पेंट लाए हैं, aquaproof prestige size premium acrylic washable distemper. हम कोई भी पेंट कोई भी मकान मालिक को रिकमेंड नहीं करते हैं, वो अपनी मर्जी से जो भी पेंट ला के देते हैं हम उसी पेंट को मिक्सिंग और अप्लाई करके दिखाते हैं। तो पहले क्या करेंगे, पहले मिक्सिंग करेंगे। तो देखिए मिक्सिंग के लिए हमने यहाँ पर 20 केजी distemper लिया है और एक खाली बाल्टी लिया है और एक बाल्टी में हमने 10 लीटर पानी रखा है। अभी हम ढक्कन को खोल रहे हैं। अगर आपको ढक्कन कैसे खुलना है पता नहीं है तो आप हमारे सेलो प्राइमर या प्रीमियम प्राइमर का video जाके देख सकते हैं और वहां से आप सीख सकते हैं। बहुत सारे video हमने इसके बारे में बताया है, लेकिन आज हम आपको जो distemper अभी आप देख रहे हो इसका कौन-कौन सी पैकेजिंग की साइज में मार्केट में आपको मिलेगा। 20 केजी की पैकेजिंग की साइज में मिलेगा जो आपके सामने है, और 10 केजी का पैकेजिंग की साइज भी मिलेगा और 5 केजी और 1 केजी का पैकेजिंग की साइज में मिलेगा। लेकिन देखिए दोस्तों जो कलर अभी आपके सामने दिखाई देता है इसका क्या नाम है, रेडीमेड के बाल्टी में कौन सा नाम लिखा रहता है, D A F F O D I L यानी डेफोडिल, यानी हल्का पीला रंग इसका नाम। तो अब जानेंगे इसमें कितना पानी हमने मिलाया है। 20 केजी distemper में हमने 10 लीटर पानी मिलाया है और आपको भी मिलाना चाहिए। अगर आपके पास मशीन नहीं है तो आप इसको ब्रश से या हाथ से लगा सकते हैं, लेकिन आज हम आपको इस video में Airless spray painting करके दिखाने वाले हैं, क्योंकि हमारे पास मशीन है इसीलिए हम आपको मशीन से स्प्रे करके दिखाएंगे। अब ख़त्म हो गया है मिक्सिंग का काम, अब फिटिंग करेंगे मशीन में। एक बाल्टी में हमने पूरा भर के पेंट ले लिया है, आपके सामने देखिए पाइप को भी अंदर में रख दिया है। अब क्या करेंगे, उसके साथ में जो छोटा वाला पाइप दिखाई दे रहा है दोस्तों, उसी पाइप के जरिए हम क्या करेंगे, माल को रिवर्स करेंगे। इधर से लेंगे और इधर से छोड़ेंगे। छोड़ने के बाद क्या करेंगे, इसके अंदर से यार निकालेंगे। यार निकल जब जाएगा तो अब हमको क्या करना पड़ेगा, पाइप में छोड़ देंगे। यानी हमारा जो गन है, गन के तरफ पेंट को हमने छोड़ दिया है। अभी स्प्रे का काम स्टार्ट हो गया है। हम इसी तरह से करके दिखा रहे हैं आपको। ब्लू वाइट सीमेंट के ऊपर आप कोई भी चूना के ऊपर भी कर सकते हैं, कोई भी वाइट सीमेंट हो उसी के ऊपर आप सस्ते वाला distemper paint को इसी तरह से मशीन से स्प्रे करके लगा सकते हैं। तो अब पूरे एरिया में वॉल पेंटिंग का काम ख़त्म हो गया है। अब पूरे घर को देखेंगे, घर के अंदर जाते हुए आपके साथ कुछ बात शेयर करेंगे। अगर आपको ये video पसंद आता है तो आप अपनी दोस्तों के साथ इस video को शेयर कर देना दोस्तों। तो दोस्तों ये घर कितना स्क्वायर फुट एरिया पर बना है, सात सौ बहत्तर स्क्वायर फुट पर ये घर बना है। और इसका जो प्लॉट का साइज है बत्तीस फुट बाई इक्कीस फुट है। और घर के अंदर जाने के लिए दो एंट्री गेट है। और अभी जो सामने है दोस्तों ये तीस फुट बाई छः फुट का है। और यहीं पर सीढ़ी बना है ऊपर जाने के लिए। और इसके घर के अंदर में दो क्वार्टर आपको देखने के लिए मिलेगा और जिसका साइज है दस फुट बाई बारह फुट साइज है। और यहाँ पर भगवान का एक क्वार्टर बनाया गया है जहाँ पर दस फुट बाई पाँच फुट है, लेकिन पाँच फुट में भगवान का क्वार्टर बना है। और यहीं से एक बेडरूम के अंदर जाने के लिए आपको रास्ता देखने के लिए मिलेगा। लेकिन इस घर में हमने ब्लू वाइट सीमेंट कितना केजी लगाया था, अगर आपने ब्लू वाइट सीमेंट का video देखा होगा तो ये क्वेश्चन आपके मन में आ रहा है, तो हम आपको बता रहे हैं दोस्तों, ब्लू वाइट सीमेंट हमने अस्सी पाँच पंचासी के जी ब्लू वाइट अंदर और बाहर में लगाया था। और distemper कितना केजी हमने इस घर में लगाया है, इस घर में हमने सत्तर के जी distemper लगाया है। और बीस के जी का जो रेट है चौदह सौ रुपया है, रिटेलिंग का रेट है। डीलर के पास जाएंगे तो आपको कम पैसे में भी मिल जाएगा। लेकिन इस घर का टोटल स्क्वायर फुट कितना होता है, अट्ठाईस सौ से तीन हज़ार के अंदर निकल कर आता है दोस्तों। अब आपको पता चलेगा हम कितना पैसा लिए हैं। पैंतीस सौ रुपया हम लेके पेंट किए हैं दोस्तों। आज के लिए बस इतना ही है, मिलते हैं और एक नए video के साथ। Thank you for watching, like and comment, subscribe. Hare Krishna मित्रों, मिलते हैं और एक नए video के साथ। Thank you.